अगर आप इफे दूद का सेवन किया तो निश्चिति आपको नुकसान होगा। आज हम बात कर रहे हैं कि दूद वाला इंजेक्षन भैस वाला इंजेक्षन का प्रयोग हमें करना चाहिए या नहीं करना चाहिए आखिर में कब करना चाहिए और कम नहीं करना चाहिए तो गाय भेंगे दूद नहीं दे रही है बच्चा मर गया है या भी फिर लाज चला रही है तो आप लाकर एक इसमें ठोक देते हैं दूद निकाल लेते हैं अई फक कभी मत करें आखिर में क्यों नहीं करें हम उसको आग तो चले चलते हैं कि भैस वाला इंजेक्षन दूद्ध वाला इंजेक्षन कहां प्रयोग करना चाहिए और इंजेक्षन प्रयोग करने से आपके घर में आपकी बेटी को आपकी बहु को बास्पन की फिकायत हो फक्ति है सबसे पहले आपको बता दें कि जो दूद्ध वाला इंजेक्षन हो करके एक हार्मोन है जिस को हम आपछी टोफीन का इंजेक्षन कहते हैं आफिटोफिनिक हार्मोन है और हार्मोन कहां पर पाए जाता है या फीमेल में गाय हो भैंशो या आपके सबजी का फल हो जो फीमेल बराइटी है उसी में पाए जाता है मुखते दो हार्मोन पाए जाते हैं एक आफिटोफिने हाइडू परिष्टान दोनों को जब बैलम्फ रहता है तो गाय भैंश अच्छी तरह प्रिणिट होती है और फल भी अच्छा जाता है लेकिन अगर डिस बैलम्फ हो जाता है तो एक दो बार हुआ उसके बाद बेकार तो कि नहीं देना चाहिए क्यूंकि अगर आप ने आप विटव फी इंजेक्षिन का प्रयों कि या भैंस को लगाया तो दूस कौन पीएगा तूस कौन पीएगा हम पी एंगे आप पीएगे आप की घर की बहुत बेटिया पीएगी आपकी घर की महलाएगी तो जब एक प्राकृतिक रूप से बैलेंस मात्रा में, फीमेल के अंदर, महिलाओ के अंदर, गाय भेंश के अंदर, हार्मोन रहता है एक बैलेंस मात्रा में, वह डिस्बैलेंस हो जाएगा, और डिस्बैलेंस हो जाएगा तो बाच्पन की सिकाथ हो जाएगी, वह कैसे? हाइड्रो प्रिश्टन हार्मोन कमी हो जाएगी और आफिटोसीन हार्मोन फरेर को बहाता है बिकास को बहुत तेज करता है इसलिए आप बहुत समाचार चाहर ने पर कभी कई पूने होगे कि इसको लब इंजेक्शन भी ओला गया है क्योंकि बहुत से अवैद्रूप से लल्कियों पर इंजेशन को लगा कर जल्दी से उसको विकाफ करा के करा देते हैं यही कारण है हमने इसको ज़्यादा भी सिर्थ नहीं ले रहे हैं लेकिन यही कारण है कि अगर फीमेल में हार्मोन अधिक्ता होगी तो उसका फरीर उसका वाड़ी वेट समय से पहले विकाफ कर जाएगा आपसी टोशिन हार्मोन फरीर का विकाफ बहुत तेज करता है लेकिन लेकिन क्या है फरीर का विकाफ तो हो जाएगा लेकिन जहां पर हाईडो परिस्टान हार्मोन नहीं रहेगा तो कभी वा पिरिनट नही नहीं होगा चाहे गाय भैस बकड़ी या हुमन में ले लिजिए सब का सब होई हाल है इसलिए अगर गलती सुव इंजिक्षण आपने लगा दिया हो तो अपने घर की महिलाओं को एक फदूर मत पिलाएं कुछ किसान भाई पस्पालक भाई सब्जीव में लगा देते हैं कहते हैं सब्जीव वाल इंजिक्षण ने आज लगाई ये आज एक वित्ता का हकाले डेड़ सुट का हो जाएगा महां परिमत परियोग करें कौन खाएगा हम खाएंगे आप खाएंगे आपकी घर की कोई भ लगाया दोद्न लिए उसका दोद्ध कौन पीएगा घर के लूग पियेंगे जो बच्चा वह उपसी का बच्चा पीएगा किसका बच्चा भैस का बच्चा गाय का बच्चा तो उसका भी पिकास्तेज होगा और वहावी बाजपन के तरफ जा सकता है और नुम्बर दो जिस भैस को आपने लगाया हो सकता उसके भी फरेद में आफिटोसिन हर्मोन की अधिस्ता हो गई हो और दुबारा प्र अबैद है फरकारी रूप से बंद है उसका प्रयोग मत करिए गवर्मेंट बंद भी नहीं करा सकते क्योंकि उसका ऐसे अस्थान पर उप्योग है कि अगर नहीं रहेगा तो कितने आदमी मर जाएंगे कितने जानवार मर जाएंगे कि यही एक ऐसा इंजेक्शन है कि बच् नहीं कर सकता है लेकिन कानों रूप से अबैद प्रयोग मत करिए नहीं तो इसका इल्जाम आप भूंगे और अगर ऐसा ही रहा आप इंजेक्शन लगाकर दूर्स निकालते हैं दूर्स देरी पर देते हैं किसी के घर देते हैं तो निश्ची थी आने वाले समय में सब्सक्राइब आफ फिर मिलते हैं अगले वीडियो में जाए जहाँ